विदेशी निवेशक यानी FPIs के लिए टैक्स के मोर्चे पर मुश्किल बढ़ती दिख रही है। आयकर विभाग ने अब कई मामलों में FPIs को होने वाले इक्विटी कैपिटल लॉस के बदले डेरिवेटिव मार्केट में होने वाले फायदों की भरपाई करने से रोक दिया है। अगर सभी FPIs के लिए ऐसा किया गया तो उन पर टैक्स का बोझ काफी बढ़ जाएगा और ये निवेश को हतोत्साहित कर सकता है। सर, ये क्या बदलाव किए जा रहे हैं?
ये बेहद महत्वपूर्ण फैसला और इसका इसकी प्र, प्रस्ताव है जिसका असर हमें शेयर बाजार पर दिखाई देगा। शेयर बाजार में जो विदेशी निवेशक हैं, जिनको हम FPI कहते हैं, वो दो तरह से ट्रेड करते हैं। एक वो डेरिवेटिव मार्केट्स में ट्रेड करते हैं जहां वो फ्यूचर ऑप्शन की ट्रेडिंग करते हैं, और दूसरा वो जो मार्केट में लिस्टेड शेयर्स हैं उनमें भी ट्रेडिंग करते हैं। आमतौर पर जैसा शुभम ने आपको बताया कि वो डेरिवेटिव्स में हुए लॉसेस की भरपाई टैक्स के हिसाब से यहाँ से कर लेते थे रिटेल सेल से। इसे इनकम टैक्स विभाग ने पकड़ा है और उसका मानना है कि दोनों अलग अलग प्रकृति के ट्रांजैक्शंस हैं, अलग अलग स्वभाव के ट्रांजैक्शंस हैं और इन पर अलग अलग टैक्स लगना चाहिए। ये जो नियम नया आ रहा है इससे ऐसा लगता है कि अगर ये आ, सरकार ने अलग से कोई रिलीफ नहीं दी या कोई सहाय कोई आ, कोई विशेष सुविधा नहीं दी तो FPIs को डेरिवेटिव गेन्स पर 40 परसेंट तक का टैक्स देना पड़ सकता है और 40 परसेंट तक का टैक्स डेरिवेटिव मार्केट को हतोत्साहित करने के लिए पर्याप्त होगा। तो इसलिए ये ये बदलाव शेयर बाजार में विदेशी निवेशकों के निवेश को और उनके उत्साह को थोड़ा ठंडा करने वाला है।
मार्केट रेगुलेटर SEBI भी FPIs के निवेश पर सख्त होता दिख रहा है। SEBI ने FPI से कहा है कि वे अपने मूल निवेशकों के लिए नो योर कस्टमर यानी केवाईसी और बेनिफिशियल ओनरशिप यानी बीओ से जुड़ी सभी जानकारियां दें। FPI का निवेश मैनेज करने वाले कुछ डेजिग्नेटेड डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट यानी कि डीडीपीज को मेल भेजकर यह कहा गया है कि वे लीगल एंटिटी के रूप में पेरेंट इंस्टीट्यूशन या पेरेंट कंपनी का नाम बताएं, सब फंड का नाम ना बताएं। यानी SEBI इन फंड में पैसा लगाने वाले असल निवेशकों की पहचान बताने को कह रहा है। सर, SEBI ऐसा क्यों कर रहा है?
SEBI लगातार ये कोशिश पिछले दो साल से चल रही है और अभी हाल फिलहाल में जब हमने अडानी समूह के कार, के कामकाज को लेकर उठने वाले सवाल देखे और SEBI इस मामले की जांच कर रही है, उसमें भी तार यहीं से जुड़े हुए हैं कि अडानी समूह में निवेश करने वाले कुछ विदेशी निवेशकों का के बारे में नहीं पता है कि उनके मालिक और उनके प्रमोटर कौन हैं। क्योंकि भारत में विदेश में निवेश करने वाले विदेशी निवेशक उन जूरिडिक्शंस में काम करते हैं, उन देशों से निवेश कर रहे होते हैं जहाँ से उन्हें ये सूचनाएँ नहीं मिल पाती। लेकिन अब इस बात का दबाव भारत सरकार की आ, सरकार इन निवेशकों की तरफ और SEBI बना रहे हैं कि उन्हें पता तो चले कि भारत में कौन सा विदेशी निवेशक आ रहा है और उसके पीछे किसका फंड लगा हुआ है, आखिर उसका पैसा कहां से आ रहा है। इसको लेकर मनी लॉन्ड्रिंग के नियमों में भी खासा बदलाव हो रहा है। पिछले दिनों में ये बात लगातार बार बार आई कि जब बाजार में कोई अनियमित उतार चढ़ाव होता है, बाजार में, में किसी तरीके की स्पेकुलेशन होती है, तो उसमें विदेशी निवेशकों की भूमिका की पड़ताल कैसे की जाए और ये पता कैसे चलाया जाए कि उनके पीछे कौन से आ, किसका निवेश का फंड लगा हुआ है। हालांकि ये SEBI की मुहिम इतनी आसान नहीं होगी। एक और महत्वपूर्ण चीज़ इस संदर्भ में समझना जरूरी कि भारत सरकार ने GIFT City, Gujarat GIFT City से भी ट्रांजैक्शन शुरू की हैं जो लगभग वैसे ही ट्रांजैक्शन है जैसे कि ऑफशोर ट्रांजैक्शंस होते हैं, वहाँ उन्हें और भी सुविधाएं दी गई। उस रोशनी में भी क्या ये दोनों फैसले FPIs के पर टैक्स लगाने का फैसला डेरिवेटिव मार्केट में और FPIs के बारे में केवाईसी का फैसला भी उस कोशिश को कहीं ना कहीं प्रभावित कर सकता है, क्योंकि विदेशी निवेशक भारतीय बाजार से ऑफशोर ट्रेडिंग करने की तैयारी कर रहे हैं। देखना होगा कि इसका असर हमें बाजार पर किस तरह से दिखता है।